अदित्य उद्धव ठाकरे का मतलब है अदित्य का मतलब सूर्य और उद्धव का मतलब उदे बाला साब के घर में अदित्य जो है वो उद्धव के घर में सूर्य की तरहां चमकेगा और आगे आने वाले दिनों में ये लड़का भी चीफ मिनिस्टर बनेगा ये बहुत से च कुंदलिक निराधार हैं यह बात मेरी देख लेना और यह बात साहीं सामने हैं यह बात एक दिन प्रूफ होगी यह सरकार रहती है यह नहीं रहती है उसको छोड़ दो उस परिवार के खून में ही इसी चीजें नहीं है जिस तरह से यह लांशन लगाए जा रहे हैं यह राजनितिक दबाव में आकर कुछ विरोधी पक्ष जो है ऐसी बातें करते हैं तो उसका कोई अर्थ नहीं है मैं अगर किसी को कल बोल देता हूं कि भाई तुमने बलातकर किया है तुमने यह कि तो उससे प्रूफ थोड़ी हो जाता है क्यांकि आप वालासर ठाकरे के पोत्र होूं अधित्य ठाकरे के पूत्र हूं आपके घर में आपको एक्सपोजर सब मिला बहर डेफिनेटली जब भी आप आप किसी position पे आ जाते हो तो आपके मित्र आपके साथ रहने वाले लोग आपका अनीद्र कृत यानी unwanted फाइदा लेते हैं आप 100% इनकी कुंडली में ऐसा ही है इनके मित्र इनके अपने रिष्टेदार इनको उनसे धूर रहना चाहिए at least for next one month or two months महाराष्टा में इन दिनों दो लोगों पर बेहद प्रिशर है उसमें से एक है मुख्यमंत्री उन्दव ठाकरे और उनके सुपूद अधित्य ठाकरे कि काफी सारी लोग ऐसे हैं कि जिनको विनमरता राजनीती में होते हुए अमल में लाना बहुत मुश्किल हो जाता है लेकिन जिन संसकारों में अधित्य ठाकरे पले बड़े है, वो काफी अलग तरीके के संस्कार है, बाला साब ठाकरे के पोते हैं, उद्धो के बेटे हैं, रश्मी के बेटे हैं, तो ऐसे स्कीती में जिन तरिकों से और जिन माध्यमों से उनके उपर जो लांचन लगे हैं, क्या लगता है आधिक ते ठाकरे कितने मैं आपको तीन चीजों से रूबरू करना चाहता हूँ, दर्शकों से भी, उस परिवार के संस्कार, अभी जो आपने बोला, बाला साब ठाकरे के सपुत्र, उद्धव ठाकरे के पुत्र, उद्धव ठाकरे सौम्य, और किस तरह के व्यक्तितों हैं, आपने उनके उपर प दित्तिकी बात करें, तो एक बात पक्की है, जिस तरह की वीडियोς, यह जिस तरह के लांशन प॥िक लगा रही है, वो निराधार है, जिस तरह से ये लांशन लगाये जा रहे हैं, ये राजनितिक दबाव में आकर कुछ विरोधी पक्ष जो है, ऐसी बातें करते हैं, तो उसका कोई अर्थ नहीं है, मैं अगर किसी को कल बोल देता हूँ कि भई तुमने बलातकर किया है, तुमने ये किया है, उससे प्रूफ थ स्थर इतना नीचे आ चुका है, आपने उनके कुंडली का अभ्यास किया होगा, बिल्कुल मैं करूँगा, अभी यहां भी करूँगा, आपकी, आपने उनकी कुंडली को देखा होगा, क्या आधित्य खाक्रे जैसा कोई विनम्र राजनेता, जब इस तरीके से चपेट में आ जाता या पज जाता है, तो उसके लिए जन्द की कुंडली और कुंडली के गरह जिम्मेदार होते हैं, या अपने घर में आये हुए कुछ दोस्त, या निकटवर्ती जो होते हैं, नजदी की लोग जो होते हैं, वो जिम्मेदार होते हैं, देखिए ऐसा है कि कभी-कभी आप एक अति आत्म विश्वास के चक्कर में पढ़ जाते हो जिसको इंग्लिश में ओवर कॉन्फिडेंस कहते हैं आपने कोई चीज नहीं देखी और अचानक देख ली आपको एक्स्पोजर तो मिला क्योंकि आप बाला साथ ठाकरे के पोत्र हो अदित्य ठाकरे के पुत्र हो आपके घर में आपको एक्स्पोजर सब मिला बार डेफिनेटली जब भी आप किसी पोजिशन पर आ जाते हो तो आपके मित्र आपके साथ रहने वाले लोग आपका अनीद्र कृत यानि अन्वांटेड फाइदा लेते हैं अप धन्डेड परसेंट इनकी कुंडली में ऐसा ही है इनके मित्र इनके अपने रिष्टेदार इनको उनसे दूर रहना चाहिए एकलिस फॉर नेक्स वान मन्थ और टू मन्स कोई भी देखिए धन की आपको कोई कमी नहीं है बेटा परिवार में पिता जी इस वक्त माननी ये मुख्यमंत्री है ऐसे मित्र जिनके उपर आपको किंचित भी आपको ये लगता है कि ये मेरा दुरुपयोग कर रहा है उसको इमीजेटली आप अपनी मित्रता की लिस्ट से बाहर कर दीजिए और दुरुपयोग करते हैं मित्र वो जाकर बोलेंगे कि अधित्य ठाकरे और उद्धव ठाकरे तो मेरे ही लोग हैं इसलिए उनका जो भी ऐसा व्यक्ति किसी भी बड़े आफिसर को जाकर बोलता है उसको इमीजेटली बाहर कर देना चाहिए और आपको अपने अधिकारियों को ये हिदायत देनी चाहिए कि अगर किसी भी तरह से हमारे नाम का दुरुपयोग होता है तो हमको इन्फॉर्म किया जाए आपकी कुंडली में बेटा मैंने आपको याद नहीं है ये इलेक्षन से पहले दो बविश्यावनियां की थी कि दिवेंदर फणनवीस भी चीप मिनिस्टर बनेंगे और उद्धव ठाकरे भी चीप मिनिस्टर बनेंगे वो एक दिन के बने और ये कितने दिन के बनते हैं आप उन देखते हैं दोनों बविश्यावनियां सत्ते हुई और मैं बहुत बार आपके शो के माध्यम से भी और अन्या चैनलों के माध्यम से भी ये बोल चुका हूँ कि आदित्य उद्धव ठाकरे का मतलब है आदित्य का मतलब सूर्य और उद्धव का मतलब उदे बाला साब के घर में आदित्य जो है वो उद्धव के घर में सूर्य की तरहां चमकेगा और आगे आने वेले दिनों में ये लड़का भी चीट मिनिस्टर बनेगा ये बहुत से चैनलों पर मैं बोल चुका हूँ कुंडली में देखकर जो लोग अधित्य ठाकरे का साथ देना चाहते है या अधित्य जिनके उपर निर्वर होना चाहते है वो उतने एक शमतावान है जितने की सुभाज देशाई, एकनाशिंदे, रामदास कदम, मिली नार्वेकर या विनोज गुसाड़कर या सुनिल प्र मुझे पूछी थी तो यहां पर मैं तो यही कहूँगा लोगों ने मुझे पूछा क्या अधित्य ठाकरे चीफ मिनिस्थर बन सकते हैं तो मैंने यह जवाब दिया था जो अभी आपको आपको अभी दे रहा हूं कि अभी वो बच्चे हैं, इमेच्योर हैं, उनको डेफिन आप अपनी टीम बनाकर आगे बढ़ रहे हैं, तो डेफिनेटली उसमें उनकी गलतियां हो रही हैं, उनहीं की टीम में कुछ ऐसे लोग भी हो सकते हैं, जो उनका दुरुपयोग करके उनको मिस्गाइड कर रहे हैं, तो डेफिनेटली, क्योंकि गुरु में बुद्ध हो क आजाते हो, आप ये मानसिक बाते हैं, बहकावे में आजाते हो और कहीं न कहीं उस ट्रैप में आजाते हो, ओवर कॉन्फिदेंस की वज़ा से कि मेरे पिता जी मुख्यमंत्री हैं और मैं स्टेट का मंत्री हूँ, तो उस बहकावे की वज़ा से आपसे मिस्टिक हो सकती है इस वक्त आप कोई भी चीज तीन महिने तक अपने पिता के बिना पूछे बिना ना करें और अगर पिता आपको बोलते हैं कि ये हमारे सिनियर नेता हैं इन से सलालो जैसे जोशी साब हैं बजुर्ग हैं वो अभी शायद तबियत भी उनकी ठीक नहीं रहती है और ऐसे नेता जो है रामदास कदम है चाहे वो नेता नहीं है नेता है अभी मंत्री नहीं है धीपक सावंत है सुभाज देसाई है जो पुराने लोग है उन लोगों की सलाह लेकर आप चलें और उद्दव जी से भी मेरा आगरा है कि आप सारी चीजें एक पर नोट करें कि कौन से उनके मित्र हैं डेफिनेटली उनको छांटी कर दें तीन महिने के लिए अपने सामाजिक क्रियाओं के उपर नजर रखनी चाहिए आपने बाकी आपकी कुंडली बहुत ही अच्छी है